प्रेज दे लोड हालेलुया सबको जैमसी की परमिश आप सबको आशिश दे तो इस वीडियो को बनाने का आज मेरा बड़ा ही खाश परपस है इसलिए यह आपके लिए कि श्पैशल अनॉसमेंट है तो इस वीडियो को अंतक्ति में बने रहना इस अनॉसमेंट के बाद आप के लिए परमिश ने बड़ा ही ब्लेस वच्चन दिया उसको भी सुनना और मेरा शास है इस अनॉसमेंट से और इस वच्चन से प्रपू आपको बड़ा ब्लेस करेगा जैसे इन दिनों में परमिश ने अपनी सुविच्छा को मेरे मन में डाला क्योंकि बाइबल हमें कहती है कि परमिशि है तिल्पी 2 की 13 में लिखा परमिशी है जो अपनी सुविच्छा ञख करने का प्रवाब हमारी मनों में डालता है इन दिनों में जो हमें परमिश ने weapons ने अपनी सुविच्छा को डाला कर हम प्रात्मा को शिरू करें जो सौंभ आर से लेकर सेचएड़े होती है क्योंकि पहले चाप्ना शिरू की तो सेचएड़े सरफ शनिवार होती थी तो मैंने बोला था की मैंने संडर भी बोला था से कुछ महीना एक पहले कि परमिश्य जल्ड अपना नुगय करेगा यह जो प्रेर सिर्फ अभी हम हथते में सिर्फ एक ही दिन शाम को करते थे हम तो मैंने ऐसे चाहत की थी कि यह सारे दिन होगा और मैंने कहा था कलिसिया को कि हम जल्ड इस प्रेर को पूरा ऐसे हथता करेंगे तो अभी यह प्रेर शुरू है सोंवार से लेकर सेचेडे तक सिर्फ प्राइडे नहीं होगी क्यμεने फ्राइडे शाम को हम लाइव आप शिक्षा सुनोंगे वचन को सुनोंगी और उस प्रात्ना को सुनोंगे जो मैं अलग टाइम फ्राइडे शाम को अपको दूंगा तो ये सौवार से लेकर सेटेडे तक या फ्राइडे को प्रेयर नहीं होगी तो ये पूरा ऐसे लगाता रहा सारे दिन तो अभी ये स्टार्ट है तो ये में मेरे मन में आया कि मैं आपके साथ इस बात को शेर करूँ और बताऊँ क्योंकि हो सकता है कि कुछ लोग को हमारी मिलिस्ट्री के साथ जुड़े है जो कहीं से भी जो लोग हमें देखते हैं और उशास करते हैं तो उन लोगों के लिए एक बहुती सुन्यारी मौका है उन लोगों के लिए जो प्रात्मा करने में कमज़ूर है जहाँ होती नहीं है जह नीद आ जाती है जहां प्रात्ना करने की उन्हें समस्ती जहां उनके पास शब्द नी तो कई बार क्या होता है कुछ लोग प्रात्ना उन्हें बैठते हैं तो उन्हें नीद आ जाती है अगर वो करती तो उनके पास शब्द नी होती ऐसे भी होता है तो ये प्रात्ना जो शुरू हुई है ये आपको बहुत जादा मेरा विश्वास से बढ़ा दो आपको इसका नाम भी प्रभु ने हमें इस प्रात्ना का नाम दिया है प्रात्ना के योध्वा बने बोलो प्रात्ना के योध्वा बने योध्वा तो ये प्रात्ना जब रोस आप सुनोंगे, रेसीव करोगे, हमारे साथ बैठ कर सुनोंगे, उन शब्दों से वचनों को पकड़ोगे, कैसे हम करते हैं, इन दिनों में तो सौवार से लेकर बुद्वार तक तो मैं भी यहां पे आया और बच्चों के साथ, टीम के साथ मैंने भी प्रेर की वचन दिया, और बाकी दिन में जैसे जैसे परमिशन गवाई करेगा, मैं आता रहूंगा पूरे हपते में, तो जैसे जैसे परमिशने चाहा, और मेरा शांस है कि यह प्रेर अपने लोगों को बहुत बढ़ाएगी, उनके शांस को बढ़ाएगी, उनकी आत्मिक बुद्धी को खोलेग और उन्हे प्रात्मा करने का उनके अंदर हयाथ को पैदा करे, तो इससे सुनने से रोज रोज आपकी प्रात्मा के शब्द भी बढ़ जाएंगी, और आपकी प्रात्मा भी बढ़ जाएंगी क्योंकि Prairie कैसा मातर सिर्व रस्ता है जो जिसे हम अपने जीवन के सारे प्राबलम्स का हल करते हैं बैठते हैं प्रमिशचे के साथ बाते करते हैं प्रमिशच के साथ तो अगर हमें इसकी अच्छे से समझ नहीं है तो हम कैसे बाती करेंगे, कैसे खुदा से उन चीज़ों का लाब लेंगे, जो परमिश्य कहता है, मुझसे प्रात्ना कर, जो बाते कथीन हैं, बड़ी हैं, मैं तुझे बताऊंगा, तो वो तो परमिश्य कहा है कि मुझसे प्रात्ना कर, पर अगर हम इस समझ नहीं है, जा ज और मैं बता रहा था कि आने वाले दिनों में परमिश्व अपनी लोगों को बड़ी बड़ी गुमाईयों के साथ खड़ेगा बड़ी बड़ी बिख्स बड़ी ब्लेसिन आपके जीवन में पैदा करेगा मेरे शास है जै होने वाला है और जितने लोग इसे शास से पकड़ेंगे और दीन मन कर ऐसे रसीव करेंगे उसको शास से लेंगे वो ज़ादा ब्लेस्ट होंगे आमीन तो ये प्रेयर का जिस टार्ट है इसको मिसमत करना दूसरों से शेर करना और खुठती बनना दिखना आपके बड़े से बड़े हलात क्यों नहीं है, वो चले जाएंगे बड़े से बड़े हलाद क्यों नहीं अब जड़कर देखो तोई करो कोई भी चीजह है जैसे परमिशने का चकर देखो, मैं बनाऊν तो जब तक हम किसी चीज को करके नहीं देखते तब तक कुछ नहीं होता तो इसे अपने करना है वोलो किया इसे अपने करना है अपने एक पर करके देखो जादा नहीं है तो कोई भी अगर हमें यूटूब पे कोई भी हमें नया देखता तो आप कम से कम एक तो हफ्ता सुनों, देखना मेरा शांस ने प्रभू सच में, क्योंकि ये मेरी अपनी इच्छा से नहीं, ये खुदा ने वच्चन दिया स्वरक से, और मेरा शांस है जब आप ऐसे मन से हफ्ता दो हफ्ते जुड़ों के तुद देखना परमश्याप को जब हम उत्पती एक अध्याई में पढ़ते हैं, उसका एक अध्याई में, कि आधी में परमश्य ने काश और पृत्वी को बनाया, और लिखा गहरे जल के उपर परमश्य का आत्मा पानियों पर मन राता था, क्योंकि जिस पृत्वी पर आज हम रहते हैं, अपने जीवन क के सारे काम गंदे करते हैं, एक दिन ये पर पृत्वी सारी पानी से बहरुटी, तो परमश्य के मन में आया कि मैं इसकी परित्वी की सृस्टी करूं, इससे बनाओं, तो परमश्य ने सारे पानी को का, एक जगा कठे हो जा, जो कठा हो गया, उससे समंदर का, सुकी, बूम को उसने प्रत्वी कहा उसके बाद परमिशने एक एक चीज में बनाना शुरू किया पहरे दिन क्या बनाया दूसरे दिन क्या बनाया पीसरे चोटे डीज वाले पौदे फल वाले पौदे पश्यू पंक्षी जीव जन्तू रिंग सब चीज़ों को बनाया ना समुंदर की मश मश्नीयों को पेड़ों को हर चीज को बनाया घुदा शे दिन तक तो लास्टी परमिशने असे मिठेलीी और पुतला बनाया उसमें अपनी जीवन बेहें का सवांस फुका जो उस प्रित्वी पर पहला मनुष्टा जो मिट्टी का बनाया तो उसी मनुष्टे परमिष्ट से उसकी पसली को निकाल रिकॉर्ट को भिप्यनाया तो नर नारी करके उसने फिर प्रित्वी की स्रिष्टी की, अगर हम उत्पति एक की शबिस पढ़ें, तो यहां पर लिखा, फिर परमिशने का हम मनश्यों को अपनी सवरूप के अनुसार बनाएं, अपनी समानता में बनाएं, और वे समुंदर की मशलियों और काश की प्रित्वी पर रेंगती हैं अधिकार रखी, क्या रखी, अधिकार रखी, ता परमिशने मनश्यों को अपने सरूप के अनुसार उत्पन किया, अपनी सरूप के अनुसार परमिशने उसको उत्पन किया, नर और नारी करके उसने मनश्यों की स्रिष्टी की, और परमिशने को अशीश दी और उसे का फुलो फुलो और पृत्वी में बर जाओ उसको अपने बश्च में कर लो समंदर की मश्लियां तता काश के पंक्षियां और पृत्री पर रहेंगने वाले सब जंतूं पर अधिकार तो परमिशने जब आदम और हवा को बनाया तो उससे पहले परमि परमिशने कैसे इसिए तो कोश्वी इस फृत्री परमिशने डा चाही वह कुछ भी है चाहीव सोना क्यों नहीं हीरे क्यों नहीं है कुछ भी क्यों नहीं तो वह सब चीजां किसके सें मिश्णे ने इनस Án के बनाई थी वो सारा अधिकार एक समय प्रिथवी का किसके किसके पास आया शेतान के पास आया उनकी एक गलति के कारण भूलो के है जो चीजों का सब कुछ जो कुछ खुदाने बनाया पह इनसान के लिए वो सारा अधिकार किसके पास आहे। श्यतान के पास आया। इसलिए ओँ ही अधिकार जो आदम और हवा ने अपनी गर्थी के कारण खो दिया था। बोलो गया था पृत्वी की सब चीजों का अधिकार जो खो दिया था आज परमिश्ण में फिर से वो चीजी वापस देने के लिए वो स्वरक से पृत्वी पर आए मानस्ते में बोलो कहा है मानस्ते में आए थाकि वो जो अधिकार शेटान ने आदव और हवा से पाप करा कि उसके पास आगया वो परमिश्ण हमारा सच्चा खुदा जिंदा खुदा जो मानस्ते में आया जिसने अपना जीवन देकर हमें हमारे जीवन को बचाया हमें पाप से बचाया फिर से परमिश्ण से मलाया और वो जो अधिकार शेटान के पास पा फिर से हमें वापस दलाए है वह कैसे हैं कि जानते हैं ज़िश्व this ने अपना छीवन Cross पर दिया जभ डिए जचाली दे निराहर परहिश्व कर रहे थे तो हम जानते हैं शेतां, पर खने के लिए इश्व्स you को उसने कहा अगर तु जब भूख लगी तो उसने कहा अगर तु प्रमश्यका पुत्तर तो बोल ये पत्थर रोटियां बन जाएं क्या बन जाएं तो वह कहता तो बन तो सकती थी पर शेतान की कोई भी बात को उसके वच्चन को नहीं पूरा का ना इसलिए इश्यमसी ने वच्चन से अत्तर दिया कि ये भी लिखा है मनुश्केवर रोटी ये से नहीं हार एक वच्चन से जीवत रहेगा फिर उसने सेकंड बार कहा अगर तू यहां से गरा देगा तेरे बारे लिखा तुझ अगर तुझे उठा लेंगे हाथों में उसने फिर वच्चन से बात की तीसरी बात उसने का अगर तू मेरे आगे जुकेगा दंडवद करेगा तो जगत की सब ये ऐशो राव वैडफर्व जो भी दुनिया का सब चे चीजें मैं तुझे भी दूंगा वहां पे तो लिखा मती में चार में मैं तुझे भी दूंगा और उरिजनल टेस्ट में लिखा वो सब चीजें अगर तु मेरे आगे छुकेगा तो वो चीजें मुझे जो मैं तुम्हें दूंगा वो मुझे सौंपी गई वहां पे उरिजनल टेस्टमेंट में ऐसे लिखा वो सौंपी गई क्य तो मैं तुझे सब चीजे दूंगा तो उश्मसीन फिर वच्चन से उत्तर दिया ना इसनी उसके बाद श्यतान बाग तो आस वो सारा दिकार वो सब चीजें परमिश्य हमें फिर से उसने अपना चीवन क्रॉस पर देखे जो श्यतान के पास ती आज खुदा ने हमें दे दि मिलेंगी जैसे यहन्हा रसकी दस में लिखा उसने कए चोर आखा चोरी करे घाब करे नाश करे मैं इसलिए आयाहउन चोर उसने शसने शटान को कहा उसने का ने मैं इसलिए आया haTON ए जीवन पाएं और भाताइफ का आख भाताईफ का मत्तल Abundant Life चोखा जिसमें कोई कमी नहीं तो वह जो मेरी बातों का विशास करते वो उस जीवन को पाएंगे बोलो के पाएंगी इसी लिखा Believe to receive to equal विशास है बरबर प्रापत करने के हम जब विशास देते हैं इस तरफ से यसे करते हैं एक आख दे और दूसरे आख लें जब हम अपना शास देते हैं परमिश्र को तो इस एक आख देए ऐसे शास दे और दूसरे आख से परमिश्र से ले लिए क्योंकि अब जो सारा अदिकार शतान के पास था परमिश्र ने हमें अपना जीवन देके फिर से वापस ले लिया है पर अब ये जो अधिकार पहले मनुश्र ने और पहले उतने खो दिया था परमिश्र ने दे तो दिया पर अभी इस समी परमिश्र का कनून है कि वो उशास से ले पहले तो दे दिया परमिश्र ने पर उनकी गलती करन उसके बार जो प्रमिशन ने अपनी विदी ठहराई है कि अब वो सारी जो चीज़े मैंने मनुश्च के लिए बनाई है वो लिखा वे है वे है जो मेरी बातों का उशास करेंगे मेरी हर बात को मेरी हर आग्या को मानेंगे वे उस जिमन को पाएंगे वो सारी चीज़े जो शेतान ने आपका सुख चैन आप ऐसे जैसे लोग पैसा तो है मगए डिपरेशन में बोस में कुछ लोग गरीबी में करस्त में परिशान थेंदारियों में तकलीपों में, आलातों में, तो वो जीवन इश्मस्यने आके हमने फिर से वापस तो दे दिया है, बोलो क्या दे दिया, पर अभी वो मिलेगा विश्वास से, ये नियम फेराया, हर चीज जो शतान के पास उसने हमारी जीवन की ले ली, अब हमने विश्वास देना हैं और ल तो आज तो हमारे लिए फसे का मेंना ये शमसी बलिदान हो गया तो आज सिर्फ अपने हर चीज़ के लिए विश्वास करना है विश्वास करना है तो कि विश्वास से आप सब कुछ किसे लोगे उस खुदावन से कि अपने विश्वास देना है और उस विश्वास से जब आ उसके धर्म और राच्ची उसके सचाई की क्या करो, खोज करो, इस जीवन की चिंता मत करो, क्या थाओगे, पीओगे, पहनोगे, तो इस जीवन की चिंता मत करो, क्योंकि तुम्हारा स्वर्गिय पिता जानदा है, तुम्हें इन चीजों की जरूरत है, पर सबसे पहले उसने का उसके धर्म और राज और की सचाई की खोज करो तो जिन वस्तनों के पीशे दुनिया दोड़ रही है वहां पे तो लिखा मिल जाएगी पर उरिजिनल टेस्ट में लिखा वो सब चीजें तुमारे पीछे पड़कर आएगे जब तुम उसके राज्य और सचाई की खोज करो उसे जानों तो बस आपने उसको जानना है उसकी खोज करनी है इस वचन में यह बचने के चाबिया है इसमें सबकुछ आपके जीवन के लिए अपलवद है अपनी आपको क्या चाहिए अपनी प्रात्ना में कौन-कौन सा वचन बोड़ना है कैसा उशास करना है जब आप व विश्वास बराबर है प्रापत करने को विश्वास करोगे प्रात्ना करोगे उस वच्छन को वह लोगे तो प्रमिशा से लोगे तो बस इसको और भी पकड़ना है आपनी और इसमें बढ़ना है एक जो चीज शुरू में प्रमिशन नहीं हम जानते सब चीजी जब शुरू म प्रदिकार रखो सारा को जो कुछ भी हम इस बिठवी पर देखती हैं सब कुछ लिखा उसने अंसान लेकिए बना दू किया बनादीयां बलू इंसान के लिए बनाया है उसने गाहिए सब चीजों पर अदिकार रखो पर वह दिकार उनकी गर्टी करना बाद किसके हात में आपने पकड़ना हैं और उसमें बनना हैं क्योंकि आज आप सब कुछ परमेश्चर से विशास से वापस जो शेतान ने लिया आप ले सकते हैं मैं हालेलिया तो इसमें बने रहना मेरा शास है कि जी जो प्रात्ना कि मैंने आज आज आपको अनॉंस्मेंट दी है तो इसमें आप बहुत बढ़ जाओगे इसमें आपका फेत बढ़ जाएगा आपका शास बढ़ जाएगा आपको समझ आएगी वचनों की आएगी प्रात्ना की आएगी और देखना फिर आप परमेश्चर से बड़े लाब को लोगे आमें तो इसलिए इसमें बने रहना इसक कि आने वले दिनों में आपको ये प्रात्मा बड़ी बढ़ाएगा आमीग तो परसों संडे है तो प्रभु भोस की मीटिंग है और मेरा शास है कि इस प्रभु भोस की मीटिंग में भी परमिश्रा आपको अपने वच्चन से, अपनी पावर से, अपनी हीलिंग से, अपनी ब्लैसिंग से भी बहुत प्लैस करेगा तो मैं विशास करता हूँ इस संडे प्रभु भोस की जो मीटिंग है इसमें भी परमिश्रा हमें बहुत प्लैस करेंगी अपने वच्चन से बहुत से टेस्टा मनी से, गवहाईों से और जो मैं प्रात्ना करूंगा उस प्रात्ना में मास पेर में God bless you all Amen